मॉरिस गराजेस ने अपनी astor SUV को भारतीय मार्केट में लॉन्च कर दिया गया है। सबसे ज़्यादा कंपिटिटिव सेगमेंट में उतारा गया है मिड साइज एसयूवी सेगमेंट में और सबसे ज़्यादा कंपिटिटिव price के साथ। ये अपनी राइवल से भी काफ़ी सस्ती है और इसमें मिलने वाले फीचर्स इसको और भी ज़्यादा खास बनाते हैं। आइए जान लेते हैं mg astor की प्राइजेस, इसमें मिलने वाले फीचर्स, इंजन स्पेसिफिकेशंस, डायमेंशंस के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। दोस्तों, mg astor को नौ लाख अठहत्तर हजार रुपए की प्राइजेस पर लॉन्च किया गया है और टॉप एंड वेरिएंट के लिए इसकी price जाती है सोलह लाख अठहत्तर हजार रुपए तक। इसको जो प्री रिजर्व करा सकते हैं वो आज से ही शुरू हो गया है, लेकिन इसकी बुकिंग 21 अक्टूबर से शुरू होगी और जो बुकिंग करा लेंगे उनको डिलीवरी नवंबर या दिसंबर मंथ में दे दी जाएगी। लेकिन इसके जो प्राइजेज हैं ये आप मान के चलें, जैसा कि महिंद्रा एक्सयूवी सेवन डबल ओ के साथ हुआ, पहले तो प्राइजेस काफी कम रही उसकी, लेकिन उसके बाद पचास से साठ हजार रुपये बढ़ा दिए गए, तो ऐसा इसके साथ भी हो सकता है। तो अगर आप इसको लेने का प्लान कर रहे हैं, आपका दिल बना ही लिया है, तो आप इसको जरूर से बुक करवा दें। और इस वीडियो में आपको कई सारी एक्साइटिंग चीजें पता चल जाएंगी mg astor के बारे में जो अभी तक आपको पता नहीं थी, क्योंकि इसको आज ऑफिशियली लॉन्च कर दिया गया है विद प्राइजेस। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके वेरिएंट्स के बारे में और उसकी प्राइजेस। यहाँ पर आपको फोर वेरिएंट्स मिलेंगे, स्टाइल, सुपर, स्मार्ट और शार्प। शार्प इसका टॉप वेरिएंट है और स्टाइल इसका बेस वेरिएंट है। बेस वेरिएंट की price रखी गई है नौ लाख अठहत्तर हजार रुपए और ये आपको केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में ही मिलेगा। और इसके अलावा अगर आप इसका सबसे बेस ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन चाहते हैं तो सीवीटी में आपको सुपर वेरिएंट मिल जाएगा बारह लाख अड़सठ हजार रुपए की ex-showroom price पर। अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं सभी वेरिएंट्स और उनकी प्राइजेस। मिड साइज एसयूवी है mg astor। इसके स्टाइल वेरिएंट्स को बताने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे इसमें मिलने वाले सेफ्टी फीचर्स के बारे में, और ये सभी स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स है जो सभी, सभी वेरिएंट्स में आपको मिल ही जाएंगे। Electronic stability program, traction control system, hill hold control, hill descent control, all four disc brakes, ISOFIX child seat anchor, इतने फीचर्स आपको बेस वेरिएंट में भी मिलेंगे। इसके साथ साथ सभी वेरिएंट्स में ये सेफ्टी फीचर्स के अलावा 27 और भी सेफ्टी फीचर्स हैं जो आपको मिलने जा रहे हैं इसके बेस वेरिएंट से ही। इसके अलावा कुछ और आपको एक्साइटिंग चीजें बताते हैं। सबसे पहले इसके स्टाइल वेरिएंट से शुरुआत करते हैं। तो इसके स्टाइल वेरिएंट के कुछ की फीचर्स हम आपको बताते हैं। इसमें आपको मिलने जा रहा है electronic power steering with three steering modes, ये फर्स्ट इन सेगमेंट है। इसके अलावा प्रीमियम लेदर की लेयरिंग आपको मिल जाएगी डैशबोर्ड पर, डोर ट्रिम्स पर, डोर आर्मरेस्ट पर, सेंट्रल कंसोल पर और स्टिचिंग डिटेल्स देखने को मिलेंगी। ये जो चीज़ें हैं इस गाड़ी को काफ़ी प्रीमियम बनाती हैं और ये हम इसके बेस वेरिएंट की ही बात कर रहे हैं। इसके अलावा hill descent control, full LED hawk eye headlamps, जैसा कि आपने एडवर्टाइजमेंट में देखा था, और उसके साथ ही आपको एलईडी डीआरएल्स भी मिलने जा रही हैं इस वेरिएंट से। इसके अलावा ऑटो एसी पीएम फिल्टर के साथ मिल जाएगा, rear defogger with fog lamps, remote keyless entry मिलेगी फोल्डेबल की के साथ, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम इसमें आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा सबसे बेस्ट चीज़ जो एक बेस वेरिएंट में किसी भी गाड़ी में जल्दी नहीं मिलती है वो है इसका टेन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम। नौ लाख अठहत्तर हजार रुपए में अब आप और क्या ही उम्मीद करोगे, इससे ज्यादा क्या ही मिल जाएगा। ये इसका बेस वेरिएंट है। डिटेल से अगले वीडियो में हम आपकी इसकी पूरी जानकारी दे देंगे। बात करते हैं इसके एक और ऊपर का वेरिएंट जिसमें आपको सीवीटी ट्रांसमिशन भी मिल जाएगा। ये वेरिएंट आपको मैनुअल के साथ साथ सीवीटी में मिल जाएगा, केवल पेट्रोल वेरिएंट में ही। तो सुपर वेरिएंट है ये। इसमें आपको 17 इंच के सिल्वर अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, reverse parking camera, LED tail lamp, satin silver finish roof rails मिल जाएंगी, फ्रंट फॉग लैम्प मिल जाएंगे कॉर्निंग असिस्ट के साथ, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाएंगे ऑटो होल्ड फंक्शन के साथ, लेकिन केवल सीवीटी में मिलेगा ये electronic parking brake auto hold function वाला फीचर। साथ ही एलईडी इंटीरियर लैंप्स मिल जाएंगे, 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ। साथ ही स्पीकर्स और ट्विटर्स मिल जाएंगे 4 इसके अंदर। Steering mounted audio controls, electronic stability program, full LED Hawkeye headlamps और एलईडी डीआरएल्स इसमें आपको मिल जाएंगी। ये था इसका सुपर वेरिएंट। अब बात करते हैं इसके एक और ऊपर के वेरिएंट स्मार्ट के बारे में। इस वेरिएंट से आपको टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन भी मिलने जा रहा है और उसकी कीमत रहेगी पंद्रह लाख अट्ठासी हजार रुपए, लेकिन मैनुअल ट्रांसमिशन के लिए कीमत शुरू होती है बारह लाख अट्ठानवे हजार रुपए से। इसकी कीमत अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। बात कर लेते हैं इसमें मिलने वाले कुछ की फीचर्स के बारे में। इस वेरिएंट से आपको पर्सनल एआई असिस्टेंट मिलने जा रहा है, फर्स्ट इन सेगमेंट है और इसका काफी ज्यादा आपने देखा होगा, कई बार इसको एडवर्टाइजमेंट में दिखाया गया है। इसके अलावा डिजिटल कार की यूजिंग ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी, यानी अपने मोबाइल से आप कार को इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं, चला सकते हैं, ये सब कुछ आप अपने मोबाइल की हेल्प से कर सकते हैं। ये फीचर इसमें मिल जाएगा। हीटेड ORVMs मिल जाएंगे, ये भी फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर इसमें आपको मिल रहा है। आई स्मार्ट इसमें आपको मिल जाएगा 80 प्लस फीचर्स के साथ, ये बेस्ट इन सेगमेंट है। इसके अलावा 7 इंच का फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें आपको मिल जाएगा। Push button engine start stop मिल जाएगा स्मार्ट एंट्री के साथ। Side airbags, perforated leather seat upholstery, cruise control, auto headlamps, tyre pressure monitoring system, speed assist system, electrically adjustable and auto fold ORVMs। इसके अलावा dynamic exterior sporty black theme, इसके अलावा टक्सीडो ब्लैक इंटीरियर थीम इसमें आपको देखने को मिल जाएगी। तो और बात करें इसके टॉप एंड वेरिएंट के बारे में, जिसकी कीमत तेरह लाख अट्ठानवे हजार रुपए से शुरू होकर के सोलह लाख अठहत्तर हजार रुपए तक जाती है। इसमें आपको कुछ और अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे personal AI assistant, dual pane panoramic sunroof, rear driver assist, red brake calipers front and rear में, 17 इंच के dual tone turbine inspired alloy wheels, curtain airbag, 360 round view camera, 6 way power adjustable driver seat, rain sensing wipers, blind spot detection, lane change assist, rear cross traffic alert. इसके अलावा ADAS autonomous level 2 जो है ऑप्शनल है, इसके बारे में हम आपको पहले ही जानकारी दे चुके हैं। उसमें मिलने वाले सभी फीचर्स के बारे में क्या-क्या आपको उसमें मिल जाएगा। प्री रिजर्वेशन अब शुरू कर दिया गया है और पहला जो बैच रहेगा इसका, जो अभी बुकिंग करा लेंगे उनको नवंबर और दिसंबर में डिलीवरीज कर दी जाएंगी। ऑफिशियल बुकिंग्स 21 अक्टूबर से शुरू हो रही हैं, लेकिन रिजर्वेशन आज से ही शुरू हो रहे हैं। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के चेक कर सकते हैं और अपने सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्राइजेस पे आ रही है ये गाड़ी। अब देखते हैं क्या तहलका मचाती है। यहाँ पर कई सारी ऐसी गाड़ियां हैं जिनके प्राइजेस हाल ही में बढ़ाए गए हैं और ये प्राइजेस उन गाड़ियों की सेल्स को हो सकता है नुकसान पहुंचा दें, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कम रखे गए हैं इसके प्राइजेस। इसके वेरिएंट्स को देखते हुए, इसके फीचर्स को देखते हुए, इसकी लुकिंग को देखते हुए सभी चीज़ें इसमें काफ़ी बेस्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश की गई है और ये प्राइजेस अब इसको आगे ले जाने का काम करेंगे। इसके अलावा अब जल्द ही हम आपके लिए इसकी डिटेल वीडियो लेकर के आएंगे, जहां पर सभी वेरिएंट्स में मिलने वाले डिटेल फीचर्स के बारे में आपको जानकारी देंगे। साथ ही कौन सा इसका वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट रहने वाला है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching.